हाई गाईज, वेलकम तो माई चैनल कोर स्टूडियो दोस्तों इस वीडियो में आज हम सीखेंगे विड्रॉल ट्रांजेक्शन फोर पर्सनल यूज मतलब कि अगर आप अपने पर्सनल यूज के लिए अपनी फर्म से या कंपनी से कैश या बैंक से पैसे निकालते हैं तो उसकी एंट्री को आप टैली प्राइम में कैसे करेंगे यही आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं तो अभी जैसे कि आप स्क्रीन पर देखेंगे यहाँ पर एक्जाम्पल है विड्रो रुपीज 2500 for personal use on 1st May 2021 यानि कि एक मई 2021 को अपने personal use के लिए पच्चिस सो रुपे निकाले गए हैं तो आईए देखते हैं कि इसकी एंट्री को आप टैली प्राइम में कैसे करेंगे तो एंट्री पास करने से पहले आप यह ध्यान देंगे कि आपके पास टैली प्राइम में ड्रोइंग एकाउंट का लेजर क्रियेट होना चाहिए और ड्रोइंग एकाउंट का जो लेजर है वो capital एकाउंट के group head में एंटर होगा और इसकी एंट्री आप करेंगे debit side में आप एंटर करेंगे drawing account रुपीज 2500 और credit side में एंटर करेंगे cash या bank account यानि कि अगर आप अपने personal use के लिए company की capital में से cash निकाल रहे है तो cash एंटर करेंगे और अगर company के bank से पैसे निकाल रहे है अपने personal use के लिए तो bank account एंटर करेंगे आप यहाँ पर यह ध्यान देंगे कि एंटरी को pass करते है तो अब हम tally prime में आते हैं इसकी entry को pass करने के लिए तो सबसे पहले आपके पास tally prime में drawings account का ledger create होना चाहिए तो इसके लिए हम यहाँ पर create से ledger पर आएंगे और यहाँ पर enter करते हैं drawings account और इसे capital account के group head में रखेंगे और accept कर लेंगे इसके बाद अब entry करने के लिए vouchers पर आएंगे और अब हम यहाँ पर payment voucher को open करेंगे और payment voucher open करने के लिए आप यहाँ पर keyboard से F5 की भी प्रेस कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर right side में आएंगे और यहाँ से payment पर click कर देंगे और आप देखेंगे payment voucher open हो गया है अब date change करेंगे जिसके लिए F2 की प्रेस करेंगे और date enter कर लेंगे इसके बाद अब debit side में यहाँ पर enter करेंगे drawings account then amount enter करते हैं 2500 फिर credit side में enter करेंगे cash और अब enter प्रेस करते हैं और यहाँ पर narration enter कर लेते हैं then enter प्रेस करते हैं और इस voucher को accept कर लेते हैं तो इस तरीके से आप withdraw transaction कर सकते हैं तो इस तरह अगर proprietor अपने personal use के लिए पैसे निकालते हैं तो उसकी entry को payment voucher में pass करते हैं तो आज के लिए इतना ही और मिलते हैं अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई